तुछ टच किया, कुछ खाया, ओके टीगल में फार्क होता है सत्या तुछ टाहरा रही है, इसे बीच आल्याभट ने पर्मों के पी आर को लेकर भी बात की है जहां अधिकतर लोगों का यहीं मानना होता है कि फिर्म के लिए प्रमोशन बहुत ही जरूरी होता है और इस से फिर्म को काफी हाइप मिलती है, फाइदा होता है यानि कि फिम चल सकती है लेकिन आल्या भट को ऐसा नहीं लगता वो इससे एकदम अलग सोच रखती है आल्या भट ने कहा कि आप एक खराब फिम को पियार के साथ नहीं बचा सकते आप एक ऐसी पम को बिल्कूल भी नहीं बटा सकते जो कि PR के साथ काम नहीं करती इसलिए अगर ये काम करता है तो आप ये नहीं कह सकते कि PR की वज़ों से है यही की डिफरेंस है इसलिए लाइम खीचे और समझने की कोशिश करें इसके साथी आले भटे लाइम लाइट में रहने की प्रशर पर भी बात की है उन्होंने कहा अपने बाले में कुछ खास बाते लोगों के सामने रखना नॉर्मल बात है लेकिन जब लोगों अपनी कहानिया गढ़ना शुरू कर देते हैं तब सिच्वेशन खराब हो जाती है और उन्होंने जोड देते वे कहा कि जूट बोलने से कभी भी सचाई नहीं बदल सकती है एक जूट को सौ बर दोहराने से वो सच नहीं हो जाता है वहीं जिग्रा की रिलीज से पहले 10 अक्टूबर को रजनीकान की वेट्यान राजकुमार राओ और त्रिप्ति डिम्री की विकी विद्या का वोबला वीडियो मार्टिन रिलीज हो रही है तो जिग्रा की कलेक्शन पर इन पन्मों का असर पढ़ सकता है लेकिन जाता की आलिया भट ने कहा की कहानी पन्मों की असरी हीरो होती है तो ऐसे में अगर जिग्रा की कहानी सच में ओडियन्स के मन को भाग गई तो डेफिनेटली ये सब पर भारी पर सकती है दोस्तो आलिया भट के साथ जिग्रा में विदांग रैना और मनोज पहवा भी एहम भुमिकाओं में हैं इसके लाबा आलिया के पास कई प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन में हैं पिलहाल वो शिव रवैल के डारक्षने बन रही और वायर अधिस्पाइ उन्यवर्स की अलपा की शूटिंग कर रही है जुसमें उनके साथ शर्वरी बाग भी है दोनोंने हाली में कश्मीर शड्डियूल पूरा किया था साथी आल्या, संजल्रा भंसाली के साथ लव और वर में भी काम कर रही है मिकी बोरनवीर कपूर और विकी कोशल के साथ स्क्रीन शेयर करेंगी फिलहाल दोस्तों आप जिगरा के लिए किसने एक्साइट है हमें कॉमेंट्स पर सरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो हो लाइक और शेयर करेंगी हमें पर शेयर करेंगी